सो हाई दोस्तों कैसे हो आप लोग उम्मीद करता हूं काफी कमाल और अच्छे ही होंगे तो आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले एक स्मार्ट वाच के बारे में जो कि जल्दी हो सकती है लॉंच तो देख लेते हैं क्या कि आपको इसमें फीचर देखने को मिलता है और स्मार्ट वाच कुछ इस तरह की होती है शायद देखने को समझ में आ रहा होगा तो दोस्तों जादा वगजाय ना करते हुए मैं आपको पता देता हूं रियल में की वाच 3 प्रो की कुछ लीक्स वगरा डीटेल्स वगरा सामने निकल के आई है जो कि जल्दी होने वाली है लॉंच जैसे कि कुछ अपडेट्स निकल के आ रही है इसके साथ अगर अगर इसके फीचर की बात करें तो काफी नय और इंप्रूट फीचर आपको यह लेवल तक का नहीं मिलता और स्मार्ट वाच और स्मार्टफोन दोने ही थोड़े बहुत डिफ्रेंस है दोनों में हां फोन कॉल का यूज आप स्मार्ट वाच पे भी कर सकते हैं इसके तरफ कुछ फीचर की बात करें जो आपको जल्दी देखने को मिलने वाला है इस स्मार सब्सक्राइब आपको देखने को मिलने वाले अगर संसर की बात करें तो में संसर हाटाइट मानीटर MPo2 ब्लड ऑकसीजन मानीटर आपको यहां पर प्रेशन मानीटर भी देखने मिल जाता है और इसीके साथ अगर एपन ऑर भी इसमें फिचर्स की बात करते हैं पेड़मी कितब से आने वाले तो design look कमी नहीं रहेगी इसलीकिताद आपको नॉर्मल फिचर सभी smart watches में देखने को मिल जाते हैं alarm clock stop watch reminder timer इसलीक नॉर्मल वाच इसमें पो देखने को मिल जाता है तो कुछ इस तरीके से छोटे से यह सब और अच्छे लेवल के फीचर से मेरा मतलब था कॉम्पेट फीचर अलाम क्लॉक है सब ठीक है तो यह एक स्मार्ट वॉच हो सकती है जल्दी लॉंच इंडिया में अब देखते हैं कब क्या कैसे किस प्राइसिंग पर हो सकता है लॉंच रूमर्स के अकॉर्डिंग पांसेजा प्रॉडक्ट मिल जाते क्योंकि मैं इसके स्मार्ट फॉन्स करता है तो कमेंट जरू करना कि आप कौन सी स्मार्ट वॉच एक्च्वल में यूज करते हैं एपल वॉच एमाई की वॉच है रियल मी की वॉच या पैबल कौन सी आप स्मार्ट वॉच यूज करते हैं कमेंट जरू करना और मेरे पास तो क्रिये नॉइस किये तो कमेंट जरू करना थेंक यू गाइस वाचिन दीस वीडियो आम सुमिदेर राइट ने साइनिग अप फ्रम यूर फेवर पीस आफ टेक टेकर आफ फर यू थेंक चुब